नमस्कार बिग नीज बिग लिस्टिस में आप सभी का स्वागत है मैं उसंतो शौधरी और मिडी लिस्ट के लिए एक बड़ी अच्छी ख़बर है ख़बर ये है कि मिडी लिस्ट में जो युद्ध चल रहा था जो इसराइल और लेबनान के बीच इसराइल और कहा जा सकता है कि हिजबुल्ला के जो लड़ाके हैं लगातार पिछले चौदा मेहनों से लगबग चौदा मेहनों से इसराइल और लेबनान और इसराइल के लड़ाके आपस में संगर्शत थे जो युद्ध चल रहा था उस पे विराम लग गया है यानि कि संगर्श विराम हो गया और यह जो साथ दिन आप देख रहे हैं यह साथ दिन इसलिए दिये गए हैं कि अब जो इसराइली सेना है वो लेबनान के सरजमी को छोड़के वापस आएगी और इसके साथ साथ जो हिजबुला के लड़ाके हैं वो लटानी नदी की तरफ जाएंगे यह कुछ बड़े समझोते हुए उन समझोतों के बारें बताएंगे लेकिन 14 महिनों का जो मातम यह आप तस्वीर देख सकते हैं इस तरीके से लेबनान के शहर दर शहर खंधर होते चले गए दस लाख से जादा लोगों का पलायन हुआ है चारस हजार से जादा लोगों की मौत हुई और घायल होने वालों की संख्या तो हजारों में है और ये बड़ी तस्वीर आप देख पा रहा है कि लगातार हम इसाहिल और लेबनान की बात कर रहें इसाहिल और लेबनान के दित की बात अर। लेकिन ये बड़ी कहार रह सकता है कि एक बड़ी शुरुवात है मिडिल इस्ट को लेकर क्यों tomorrow कि इस प्रस्ताओं ने 2006 में इस्राइल हिजबुल्ला के बीच युद्ध को खत्म किया था, वो 36 दिन का युद्ध था इसी प्रस्ताओं के तहित समाप्त हुआ था, संगर्श्विराम हुआ था समझाते का था, जिजबुल्ला अपनी सेना है, लिटानी नदी के उत्तर में ले जाएगा, लेकिन अब लेबनान में, लेबनान के तरफ ले जाएंगे, यह इलाका इस जायल की सीमा से लगभग 30 किलो मीटर दूर है, जो लिटानी वाला इलाका है, लेकिन अब लेबनान में, लेबनान के जो सैनिक है, खास्तों से दक्षी लेबनान, क्योंकि दक्षी लेबनान के हम जब भी बात करते हैं, तो हिजबुल्ला के एक बड़ा गढ़ माना जाता रहा है, लडाकों के बड़ा गढ़ माना जाता रहा है, और इसी लिए इस समझ करता हो है जो कहा दा सकता कि मिडिलिस्ट को अब आने वाले दिनों में एक नई दिशा की ओल ले जाएगा क्योंकि पिछले चौदा महिनों से सिर्फ युद्ध नहीं सिर्फ मौत और मातम नहीं था व्यापार बंद हो चुका था कई बड़े का दस्तिक मिडिलिस्ट के कई औ बड़े पहल के बाद बड़े प्रयासों के बाद जो इस्राइल है और जो लेबनान है वो संगर्ष विराम में को लेकर उस समझोते को लेकर कहा ज़सते हैं उन्होंने सहमती जताई है लेकिन कुछ और बड़े तीन कारण देख लेते हैं कि आखिर बिंजम इन्नत्यन्याह जो हैं उनके पास क्या तीन बड़े कारण होंगे कि वो समझोते पर त्यार हुए में जब इन्हों कि सीजफायर के तीन बड़ी वज़ा है पहला इरान पर ध्यान के इंदित करना दूसरा रिजर्व सैनकों को आराम देना तीसरा जो है वो हमास को अलक थलक करना यानि कि य एक सोची समझी प्लानिंग भी है कि जो रिजर्व सैनिक है उनको आराम देना क्योंकि प्रिसे 14 महने से लगातार इस्जाइल जो है लेवनान से युद्ध कर रहा है लेकिन इस्जाइल के सैनिक अभी भी हमास के फ्रेंट पर लगातार संकर्षत है हमास के फ्रेंट पे इस्जाइल और इरान आमने साबने आ गए तो चुनौतिया और बहुत बढ़ जाएंगी खास दोर से मिडिल इस्ट की बात करते क्योंकि मिडिल इस्ट के जो देश है वो क्रूड रोयल के अपने आपे बड़े समरदिशाली देश माले जाते और इसलिए लगातार चुनौ बढ़ती जारिये एक और बड़ा कार एक और बड़ा कार ये कि ट्रंप के आने के बाद लेकिन एक और हम इसमें आगड़े देख लेते क्यों माने बेंज़ा बनेत्ति नहूं संगर्ष विराम या कुछ और तीसी वजा है लंबे संगर्ष से सैनिकों पर बुरा असर ये भ बड़ी वज़ा है दूसी वज़ा है कि जंग में बहुत बड़ा नुकसान हो गया है इस्राइल का अब अगर ऐसे ही युद्ध में जाइल जो है भीड़ा लगा रहा तो आने वाई दिनों में जो आर्थिक चुनोतिया उभर के आएंगी उससे उबर पाना बड़ा बड़ रिपोर्ट देख लेते हैं और रिपोर्ट देखकर समझे की खुशिश करते हैं कि आखिर ये विद्ध विराम जो है क्या कुछ कहता है और अमेरिका का कितना बड़ा हस्तक शेफ है क्योंकि जो दूसरी बड़ी बात हम कहने वाले थे डोनाल ट्रम्प का आना क्योंकि हमारे आते ही दुनिया के किसी कोने में युद्ध नहीं होगा और शायद इसलिए जो बाइडन प्रशासन की तरफ से एक बड़ी पहल की गई और इसराइल और लिबनान के बीच में संकश्विराम कराए गया लेकिन एक और बड़ी खबर दुनिया में चल ले वो ये है कि जो बाइडन के प्रशासन जो है वो रूस और यूक्रेन पर भी उसने नजरे लगा ली है कि वहां पर भी शांती की तरफ बढ़ा जा सकता है इस पर हम बड़ा विस्टेशन करेंगे क्योंकि हमारे साथ एक बड़ा पैनल है आज की इस बड़ी खबर पर विस्टेशन करने यह खुशी अपने शहर, अपने घर, अपने वतन वापसी की है जो लेबनान पिसे 14 महीं से युद की आग में चल रहा था दुन्या का खूप सुरत अदीश लेबनान उसके शहर दर शहर खंडर हो गए वो एक बार फेल जिन्दगी की करवट ले रहा है कभी नवेते वाली मौत के गूज के बेच बेतर भविश्य का नंगना सा सपना एक बार फिर अंखुईत हो रहा है लाखों लोग लेबनान से जा चुके थी वो अब वापस आ रहे पर चुनोतियां बहुत है चिंता बहुत है खंडर के बेच अपने घर को खोजना कितना मुश्किल सा होगा य 14 मैंने जानी की 434 से दिनों ने मिडिलीस्ट की तस्वीर बदल दी मिडिलीस्ट पर युद्ध के काले बादल कुछ दिनों के लिए सही पर अब लेबनान और इंजायन की धरती खुन से लाल नहीं होगी आसमान पर युद्ध का उर्ता धुआ साफ होता दिखेगा सही मैने मिडिलीस्ट की लोग आसमान में तायरों को देख पाएंगे युद्ध ने क्या दिया मौत और मातम और इसके साथ-साथ पलायां लेबनान की बात करें तो लेबनान में अब तक 3768 लोगों की मौत हो चुकी है घायलों की संख्या 16000 से जादक लगभग घर बरबाद की बात लगभग 9,00,00,00 परिवारों की है इसराइल ने जिस तरह से आतंकी संख्यां लड़ाकों को चुंचुन कर सफाया करने में जुटा था उससे ये लग रहा था कि आने वारी दुनों में मिडिलीस्ट में हिजबुल्ला आतंकी संख्यां निस्ते नाबूत हो जाएगा इसरा पिसले हपते अमेरिका अधिकारी अमोस्त फोचिस्टी में लेबनान पहुचे और कई शीद नताओं से मुलाकात की और वहीं से शुरू हुई इसराइल हजबुल्ला के बेच युद रोबने की शुरुआ अमेरिका के अधिगारी यहीं ही उके वो लेबनान के बाद इस जायल भी पहुचे और बड़ी बैट्टों को अंजाम दिया तब जाकर इस जायल और लेबनान के बेच संगर्ष्विराम की सहमती बने जिस पर दोनों देश राजी हो गए भारत ने भी सीजफायर का स्वागत किया है विदेश मंत्राले का आप ये बयान देखिए भारती मिदेश मंत्राले का कि हम इस जायल और लेबनान के बेच सीजफायर का स्वागत करते हैं हमने हमेशा तनाव कम करने, सयम भरसने और बाचीत और कुटीत के रास्ते बन लोटने के अपील की है। हमें उमीद है कि इस से इलाके में शान्ती और स्थिरता आएगी। लेकि सीजफायर के साथ दिनों की बाद तो इज़ायर और कैबनेट ने मंदूरी थी। लेकिन जंग के 14 मेनों की टाइम लाइन पर नज़र दाले तो 7 अक्टूबर 2023 की वो काली रात जब हमास ने एक साथ इस जायल पर हमला कर दिया लगभा के समले में एक हजार लोग माले गए। 8 अक्टूबर 2030 को गाजा पट्टी में ज़ायल ने ओपरेशन आयरन स्वार्ट शुरू किया। वही 27 अक्टूबर तक पौश्टे पौश्टे गाजा पट्टी में ज़ायली सेरा टैंक लेकर लेबनान में गुश्चु की थी। 17 सितंबर को लेबनान में एक साथ 3,000 पेजर्स ब्लास होते हैं जिसमें हजारों लोग घैल होते हैं। 8 सितंबर को हिजबुला के वाकी टौकी फट्टी शुरू हो गया। वही 27 सितंबर 2024 को एर स्ट्राइक में हिजबुला चीफ हसन नसुला मारा गया। युद्ध समाप्त हो चुका है, सेनाय वापस हो रही है, बाशिन देख घर लोट रहे हैं। यह तस्मीर दुनिया के लिए एक सबक है, युद्ध के मैदान से समधान नहीं निकलता है। तो बिल्कुल सही कि युद्ध के मैदान से समाधान नहीं निकल सकता और एक बार फिर मिडिलीस्ट में एक अच्छी खबर दिखाई पड़ी है, सुनाई पड़ी है जिसका असर आने वाले दिनों में पूरी दुनिया महसूस करेगी एक बड़ा पैनल हमाई साथ जुड़ा है क्योंकि मिडिलीस्ट से जो बड़ी खबर आई कि इसराइल और लेबनान के बीच में संगर्श विराम हुआ है इसके क्या पढ़ाम होंगे हमाई साथ आज चत्रुवेदी जी है रिटायर्ड मेजर जनरल है अज़े जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने समय निकाला इसके साथ हमाई तिनरजन जी है विदेश मामलों के जानकार हमी जी बहुत बहुत शुक्रिया और मनोज अगर्वाल को आप किस नजरिये से देख पारे क्योंकि अभी भी इसराइल एक फ्रेंट पर तो लड़ी रहा है हमास के साथ हाला कि इसराइल और लिबनान के बीच में संगहश्वे राम हुआ है देखे किसी भी देश के लिए जब वो लड़ता है इस्पेशली एक इसराइल जैसा दे तो इसलिए ये उसके एक existential crisis थी तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये उनकी तरफ से एक बहुत बड़ा strategic move है कि वो तैयार हो गए हाला कि अगर इसमें देखें इसराइल में इसके उपर जो है consensus नहीं है पहले तो बन में जो security minister रहे बेंट गविर उन्हों नहीं मना कर उसके अलावा जितने northern area में municipalities हैं उनको जब ये बताएगा तो उन्होंने महां हला गुला मचाना शूरू किया कि वो इसके लिए नहीं माने तो ये जो हुआ है कि 60 दिन के अंदर इसराइली की फौज बाह पसाएगी और उसकी जगहे पह जो लिबनानी फोर्स के करीब 5000 लो है उसमें जितना भी infrastructure हिजबुला का है उसको ये destroy करेंगे और इस तरीके से वहाँ पे जो centrality होगी लिबनानी फोर्स की होगी लेकिन इसमें हो तो गया है इसमें एक छोटा साच मैंने कहीं देखा था एक बहुत interesting चीज़ देखी थी कि इसराइल ने बोला है कि भाई कोई आके रहो नहीं इदर एकाई रखो जो पलेस्टीनियन्स आना चाहते थे जिनके घर है महाँ पे साउथ लिबनान में उन्होंने उनको वार्निंग दिया कि यहां आने की कोई जरुवत नहीं क्योंकि उसमें उनको ये नहीं मालूम है इसमें कौन हिजबुला कौन नहीं है तो ये एक तो ये चीज़ दूसरा ये जो पैक्ट हुआ है जो कि अमेरिका और फ्रांस ने कराया है इसमें ये लिबनान और आईडिय एफ के बीच में है जो असली लड़ाई तो हिजबुला से है हिजबुला तो उसके पार्टी ही नहीं है हाला कि उसके जो जो परम इरान है जिसकी शेयर पे वो हिजबुला है उन्होंने इसका एक तरह सागत किया लेकिन उसमें भी इरानियन रिवुलुशनरी गार्टन मुला कि जीवान स्टेट हार गया इसमें तो ये लड़ाई जो है ये मेरा खैल है कि एक टेक्टिकल मूव है आगे चीज़ और आप से ने भी एक चीज़ देख ली कि उसने जो मिजाईल अटेक किये दो बार उन से कोई खास नुकसान हुआ नहीं इसराईल में तो उनको ड्राइंग बोर्ड पे दुबारा जाने जाने की जरूरत है उनका बहुत सा स्टॉक भी खत्म हो गया होगा तो वो ये चाहेंगे कि उन कि उनको रेस्ट रिकूप और कंसॉलिडेशन का एक टाइम मिल जाएगा तो ये उनका भी इसमें इरादा है और एक फ्रंट हो गया अब वो हमास को अच्छी दरह से सॉर्ट आउट कर सकते हैं हमास ने हाला की बोला कि हम तैयार हैं लेकिन जिस इस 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 इ कैबिनेट भी नहीं चाहते कि एक बड़ा मौकर बिंजयमिन नित्यानियाहू की जो असली ड़डाई है वो हमास के खिलाफ है जो अगर दे अगर वो हमास से कहीं समझाता कर लेते होस्टेजेज आए बगैर तो तो मतलब नित्यानियाहू का वही हालत होता जैसे एज़ाग प्राबिन का हुआ था कि उनको किसी ने गोली गाली मार दी तो उस तरह से इनका नुकसान हो जाता तो ये जो है असली उनकी लड़ाई तो अभी भी हमास से है और हमास के ओपर उसने कुछ नहीं बोला है कि हम उसको छोड़ देंगे वो तो कह रहा है कि उनको तो हम समाप् जबकि इसराइल इस तरह से कोशिश कर रहा है कि वेस्ट बैंक को वो अपने में पूरी तरह से आत्मसाथ कर ले और गाजा को भी नौदरन एरिया को अपने साथ कर ले क्योंकि नौदरन एरिया का मतलब गया सी वाला पोरिशन उसको जाएगा तो ये एक स्ट्राटिजिक इशूज हैं जिसमें डिफरेंस ऑपिनिन है बिल्कुल ट्रिपल च्यारी की हूती हमास और हिजबुल्ला के अगर बात के तो कहीं न कहीं कहा जा सकता है कि एक शुरुवात हुई है कि मेडियल इस्ट में शांती के प्रयास यह संगश्विराम मक ग्रिवाल जी वार वार और यानि कि हत्यार भी बिखते रहें व्यापार भी चलता रहें वार भी होता रहें किस तरीके से देख पा रहें क्योंकि संगश्विराम तो हुआ है पर बहुत संभावना भी नजब नहीं आ रही कि यह लंबे समय तक चलने वाला है संतोस जी मुझे लगता है कि संगर्स विराम भी बहुत ही उटनीतिक और रणनीतिक रूपते महत्पूल पहला भी हमास और हिजबुल्ला के बीच में एक गैप क्रियेट करने की बात दूसरा इस मौके का फाइदा उठा करके जैसे भी बहुत रहें हैं इसराइल अपने को री आर्गनाईज री इन्वेंट करना चाहिए वो बड़े उद्देशों की तरफ बढ़ रहा है वो आज से महीना भर पहले नवंबर के शुरू में बहुत चुका है कि हम इसको इस पोर्शन को करीब-करीब सनिटाइज कर चुके अब वहां बहुत कुछ बचा नहीं है औ और अभी कभी स्टेट्मेंट जो आ रहे हैं निसे में वो कह रहे हैं कि हमने इनको दस्कों पीछे ढखेल दिया है यानि कि अब हमास हो या हिजबुला दोनों ही स्ट्रेटिक रूप से बहुत पीछे चले गए हैं और उनको री आर्गनाईज होने में जो सपोर्ट इसकी मजबूरी देखिए शुरू में इसने एडवांटेज लिया अब इसका साइकलोजिकल प्रेसर इरान पर पढ़ रहा है वो यह कह रहा है कि इसराइल ने अपना एक इमेज बूस्टरप किया और इस इमेज बूस्टरप के बाद्यम से वो अपने ब्यापार को भी इनकी है तो क्या इरान के साथ लड़ाई के साथ ब्यापार कर पाएगा इस वे कई होते हैं कि क्या इस बीच में कोई दूसरे प्रकार का रिटैलियेशन आता है क्या कोई प्रत्रोद आ रहा है क्या इरान की तरफ से या इसी प्रकार से कहीं और से दूसरा क्या ब्यापार क परिस्थितियां इतनी आसानी से बदल पाएंगी और इस्राइल उसी और बढ़ना चाह रहा है क्योंकि इसको अपनी एकॉनमी को भी जैसे आप कहा रहे हैं कि बिलिटरी आर्डनाइजेशन बढ़ाना है तो व्यापार को बढ़ाना होगा अमिर जी किस तरीके से देख पार है क्योंकि जब लगातार हम मेडिली लिश्ट की बात करते हैं इसमें क्या अमेरिका का जो हस्तक शेप रहा है क्योंकि अमेरिका और फ्रांस के दबाव के चलते ये समझवता हो पाया है कि ठीक है इसराइल और लेबनान के बीच में संगश्विराम होगा क्या ये जो बाइडिन की श्रे लेने की भीहोड दिखती है कि उन्हें पता है कि ट्रम्प 20 जनवरी को आ जाएंगे और ट्रम्प जिस तरीके से पहले से ही ट्रम्प के रियक्शन आते रहें कि नहीं 20 जनवरी के बाद कम से कम मिडिल इस में तो युद्ध नहीं होने वाला है तो क्या ये श्रे लेने की भीहोड दिख रही है सर मैं अमेरिका को फिर से कहूंगा कि अमेरिका ने ये शो कर दिया कि आज भी अमेरिका कहीं ना कहीं पूरे वर्ल्ट को डॉमिनेट कर रहे है यानि अमेरिका ने चीज़ शो कर दी कि ट्रिगर एलिमेंट मेरे पास ही है मैं चाहूं तो वार को स्टार्ट करवा दूँ आप पुराने historical background से जोड़ कर भी देखेंगे तो ये देखेंगे कि कहीं ना कहीं अमेरिका ने एक चीज एक clear message दे दिया है उसने एक indications दिये हुए हैं कि अगर हम war में ceasefire कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि डॉमिनेंसी ले कौन गया कहीं अमेरिका ले गया और इसराइल के favor में चीज़ें गई है और इसराइल की जादा शर्तों को मानने के लिए ही यूएन भी अफ्रंट में आया है यहां पर यह चीज़ जो एक साबित होने वाली बात होती थी वह साबित इसराइल की साइट से नहीं हुआ है इसराइल में तो का कि हमने तो defense मारा हमने तो defend किया और हम इसराइल इसराइल को मान जाता है अपनी शर्तों को मनवाने में वो बिल्कुल human के सामने विल्कुल fix हो जाता है कि नहीं देखे इन शर्तों पर ही मैंने ceasefire रोकी है इनी जो युद विराम हुआ है इनी शर्तों पर मैं आगे कोई action नहीं दूंगा सब मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अमेरिका का रोल अभी स्टार्ट हुआ है इस तरीके से री डेवलप्मेंट फॉर्म में और ये जैसे हैसे टरम्प की सरकार आएगी डॉमिननसी बढ़ती चली जाएगी जाएगी तरम्प की सरकार आने के बाद बहुत कुछ बदलने वाला है और इसलिए टरम्प की जो पृत्रिक्या रही एलेक्शन के कैम्पेइन में हमने सुनी दुनिया ने सुनी और शायद उसी का एक परणाम ये रहा है अमके अग्रवाल जी मैं आपके पास आऊंगे इस अमेरिका को लेकर और टरम्प को लेकर खास्तों से जो बाइडन को लेकर लेकर उसे पहले जो बाइडन ने क्या कुछ कहा है मिडिल इस्ट को लेकर लेबनान को लेकर लेबनान और इज्जाहिल के बीच चल है संगश्व बिराम को लेकर वो सुन लेते हैं. बिराम को लेकर वो सुन लेते हैं. बिराम को लेकर वो सुन लेते हैं. क्या ये पहले नहीं हो सकता था? क्या ये ट्रम्प की आने के बाद ये चीजें सामने आ रही हैं? क्योंकि जो अमेरिका के अंदर इंटर्नल पॉलिटिक्स दोनों के बीच चल रहा है. वर्तमान राश्ट्पती और जो होने वाले राश्ट्पती हैं बीस जनवरी को जो अपना सब्ता समा लेंगे, उनके बीच पिछली बार कुछ भी हुआ हो, लिकिन उससे ज्यादा कहीं न कहीं इस बार आपस में एक पॉलिटिकल कह सकते हैं कि तनाव देखने को मिल रहा है और दो मिलों की पॉलिसी से बहुत अंतर आ रहा है, टरम के गोश्राइक से कि मैं यह तो तुरंत रुकवा दूंगा, जो बार्डन के साथ एक चीज यह भी हो सकती है, वो इसको कहना चाहते हैं, आप क्या रोकेंगे, मैं तो पहले ही लोग चुपा हूँ, एक अमेरिका मे अपनी बढ़ात लेने की कोशिश, हलांकि बहुत देर हो चुकी है, यह अगर इलेक्शन के पहले होता, और कम सकम दोनों पार्टियों को लिया होता, हमास को भी शामिल किया होता, तब इसका श्रेव पूरी तरह से उनको मिलता, आज जब हिजगुला बहुत करीने से आइस अपनी बहुत बड़ा लाजिक नजर नहीं आता, फिर भी एक शुरुआत है, अज़र जी किस तरीके से देख पा रहे है, जो हम श्रेव लेने की होड की बात करते हैं, क्योंकि कुछी महीने बाद, बीजनुरी के बाद टरम का दोर शुरू हो जाएगा, देखें, जहां त देते हैं, जब चाहते हैं, लड़ाई बंद करा देते हैं, क्योंकि उनको दोनों इस्तिती में उनका फाइदा है, पहले तो हत्यार बीचने से फाइदा है, दूसरा फाइदा ये है कि जब रीकंस्रक्शन होगा, तो उनकी कंपनियों को कांट्रैक्ट मिलेगा, तो फिर उ इससे भी फाइदा है, तो उनको इससे कोई खास फरक ने पढ़ता है, नहीं चलती है, दौनों हालत में उनको फाइदा होगा, नमबर दू, जो इस वक्त का यूएस अड्मिस्ट्रेशन है, वो एंटी एरान है, तो ये लड़ाई जो थी, इसमें क्या है, हिजबुला सिच्वेशन नौर्थ में इस तरह से क्रियेट करेंगे कि उनका धान बढ़ जाएगा, और उसके लिए क्योंकि हिजबुला जो है, फ्रंट आम है, जिसको सेबर पॉइंट बोला जाए, इरान का है, तो इरान पर उस पर असर पढ़ने लगा, तो इरान ने उसमें कूट प रिस्टिक्शन नहीं है, ये जो है, लिबनान के वो जो उनके स्पीकर हैं, बारी साब, उन्होंने बोला कि नहीं जी हम हिजबुला को रेप्रेसेंट कर रहे थे, क्योंकि इसमें हिजबुला कहसे तो प्रैक्ट नहीं हुआ है, तो वो तो नहीं कहेगा कि हम करेंगे, हो सक कि वो उतने रॉकेट ना दाख सके वो छोटे छोटे ड्रेड मार सके तो लेकिन वो नुकसान अपना करता रहेगा और जिसको कहते हैं कि पेंट पिंट्रिक्स वो मारता रहेगा जब तक कि वो उसको पूरी मजबूत ही ना मिल जाए और जो as far as Trump is concerned आप याद रखिए कि Trump एर से कोई बहुत जादा फरक पड़ेगा आपको याद हो कि साओधी अरबिया में एक विरान की विदिश मंतरी गया है तो बड़ी बैठक भी हुई थी तो यह अभी साथ दिन का जो यह पीरिड है हो सकता है कि इसमें इसराइल को फाइदा हो जाए कि वो अपना रियाम ज्यादा तो यह उनके लिए इसलिए वो इसके लिए लिए हीजबुला के लिए मानगए हमस के लिए वो नहीं मानेंगे और कि उसमें इसका मतलड नेताइनी होगी तो गर्वर्मन्ट गिर जाएगी उसमें तो जहां उसने मानगा क्योंगे अभी सर्फ बतिस चौर चौर ऄज़ी तो आए हैं, ज्यादा तो आए हैं तो उसमें जो है, उसको कोई फाइदा नहीं होगा. इसमें एरान का भी फाइदा है, कि एरान को भी एक मौका मिल गया, कि हम थोड़ा सा रुक जाते हैं. हम भी कंसोलिडेट ri got l crucial वो दो आवास में बोल रहा है उनके जो इरानियन नैशनल जो रिवोलिशनरी गार्ड हैं वो कह रहे हैं कि भाई जियान को तो हम ख़तम करके ही रहेंगे और इरान कह रहा है कि हाँ भाई ये अच्छा हो गया तो ये मेरे खाल में कोई खास फायदा होना नहीं तो ये खास फ किस तरीके से इजाइल ने जो टॉप हेड के बैठने वाले लोग हैं खास फूर से हिजबुल्ला की बात करें तो उनको किस तरीके से मार ये कुछ चेहरे सबसे पहले हसन नस्रुल्ला जो हिजबुल्ला चीफ था उसको इजाइल ने मार किराया दूसरा आप दूसरी तालिब सलीम अब्दुल्ला जो इजबुल्ला नसार यूनिट का एक बड़ा कमांडर था मोहमद नासेर अजीज उनिट के कमांडर ये कुछ चेहरे अज़े जी किस तरीका आपको लगता है कि बहुत कुछ कुछ कमर तोड़ दी है इसाइल ने देखें ऐसा है कि एक जो आ लेकिन जब तक इसका एक पर्मनेंट सलूशन कुछ नहीं निकलेगा ये चलता रहेगा आज नहीं कल होगा क्या जैसे इरान है वो तीनों को कंट्रोल कर रहा है हमस को हिजबुला को होटी इसको तो अभी क्या करेगा कि उसकी ऑपरेशन कहां अमेरिका होटी के बारे में प करके क्या होगा वो लीडर्शिप फुर से बिल्ट हो जाएगी तो यह आइडिया जो है जब तक कि यह पैलेस्टीनियन की इश्यू जो है पैलेस्टाइन की कभी क्योंकि वो तो यह कहते हैं ना कि जो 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 इस्टेट को रहने का कोई अधिकार नहीं है इस्लामिस्ट इसके जो मुस्लिम कंट्रीज हैं उनको इससे रिनेच करना पड़ेगा दो कंट्री के लिए आना पड़ेगा अमेरिका को भी कहना पड़ेगा कि जो इस्राइल कहता है कि हम एक पैलेस्टीनियन खटम कर देंगे हम एक साथ बन जाएंगे तो वो उस स्टेज से उनको आना जाना पड़ेगा एक वो तस्वीर देखते हैं क्योंकि साथ एक्टरूबर दोजारत थे इसको जिस तरीके से हमास ने एक साथ इसराइल पर हजारों की संख्या में मिसाइल दागी थे और उसके बाद एक वीडियो आईडिया ने की मागी जो डिफेंस फोर्स है इसराइल क किया था कि आखिर युद्ध से पहले की स्थिति क्या थी और युद्ध के बाद लेबनान की स्थिति क्या हुई इसराइल की स्थिति क्या हुई उस पर एक वीडियो जारी किया था और तब से लेकर कहा जा सकता है कि 14 महीने संघर्ष चला 14 महीने युद्ध चला लेकिन फि खुश है कि वो अपने शहर वापस आ रहे हैं जो जिनको अपना घर अपना परिवार अपना शहर अपनी जमीने छोड़कर लेबनान से कहीं दूर जाकर जाना पड़ा क्योंकि अपनी जिंदगी बचानी थी अब ये वापसी की तस्वीरे हैं कि एक बार फिर इस संगश्वी राम ने कहा जा सकता है कि हजारों लाखों लेबनानियों के चेहरों में खुशी लाई है और ये तस्वीरे एक बार फिर शहर देख रहे हैं कि जो शहर है वो चल रहा है क्योंकि इससे पहले लोगों का डर थ है समधान इसी तरीके से है देखे इसमें एक चीज़ हमें ध्यान रखना चाहिए कि ये लिबनानीज हैं ये तो चाहते हैं वहाँ बापसे हैं लेकिन कि सुरक्षा की गारेंटी कौन लेगा क्या लिबनान की फार्ज में इतनी दम है क्योंकि वहाँ पे तो हिजबुला एक त इस्राइल का वो इस्राइल क्या कह रहा है कि नहीं जी हम किसी को आने नहीं देंगे ये बफर जोन ये बफर जोन की कोई बात ही नहीं हुई कि वो ये कह रहा है कि हम लिटानी रिवर और ब्रू लाइन के बीच में किसी को नहीं आने देंगे वो अगर हुआ तो ये मतलब नॉन स्टार्टर हो जाएगा ये एक मेकैनिजम बनना पड़ेगा जिसमें कि लिबनान के लोग आ सकें अपने घरों में दुबारा रह सकें और साथ ही लिबनान की फाज इतनी मजबूत हो कि वो हिजबुला को दुबारा आने न दे और इसमें अमेरिका और फ्रांस दोनों क सहयोग बहुत आवश्यक होगा बिलकुल अमेरिका और फ्रांस का सहयोग बहुत आवश्यक होगा अमके गरवाल जी कर मेरी आवाज आप तक पहुचे हो किस तरीके से व्यापार क्या आपको रखता है अभी हमारे साथ मैमान नहीं चुड़ पा रहे है लेकिन एक रिपोर् उस पर एक रिपोर्ट देख लेते हैं युक्रेन को बचाने का भ्यान भी शुरू होता नजर आ रहा है बाइडन की रक्षा मिशन के तहट उरूप के कई देशों से बाइडन प्रिशातन लगातार संपर्क में है क्योंकि युक्रेन के बाद उरूप भी युद्धि के चपेट में आ सकता हुर्थी लिए सारे इ आतों में ले लिए अमेरिका समेथ युरोप के कई देश रास्ता निकाल रहे कि किस तरह युक्रेन को बचाया जाए युद्ध ऐसे ही चलता रहा तो युक्रेन का अस्ते तो खत्रे में पढ़ सकता है हाला कि बाइडन के कहने पर नाटो देश युक्रेन को दो लाग लाग कुई मान की फ्लीट युक्रेन को देगा नीदर लैंड युक्रेनी नेवी को युट्ट फोर्ट देगा और इटली युक्रेनी फोर्ट को पक्तरमन हत्यार सप्लाई करेगा जर्मिन युक्रेन को 2IR IST एर डिफेंस सिस्टम भी देगा अमेरीकी प्रशासिन की मानलत तो युक्रेन को बचाने का अन्दिंप्रयाश कया जा रहा है क्योंकि टरम शाखरा जर्ण शूरू होने से पहले ही युक्रेन को रिस्ट्चू करने का प्लान दिख़ा है क्योंकि पिन नाटो जानता है कि ट्रम के वाइट और फॉस्ट पर ही दुरिया के यो धरोग जाएंगे या रोग दिये जाएंगे इसे ही कहते हैं वार और व्यापार दोनों साथ साथ चलते हैं असर जी एक तरफ ठीक है मेडिल इस्ट में संगाश्वे राम हुआ है लेकिन जो बाइडन प्रशासन रूस यूकरेन पर भी कहा चाहिए कि नजदा अखेव में इसमें क्या कहलाता है नाटो में नहीं जाना चाहिए वहां से शुरू हुई बात उसके अलावा जो पूरा डॉनबास का एरिया है और क्रीमिया का एरिया है उसमें पूरी तरह से जो रशियन इतनिसिटी है लैंगवेज भी रशियन है एथनिक भी रशियन है तो उनके क्रीन का था उसमें एक तरह से भेदभाव था तो रश्या कह रहा था कि उसका तो अंडर मेली है तो उसने वहां से लडाई शुरू हुई थी अभी तक अमेरिका का ये था कि उनको इसमें एक ऐसी अपॉचिनिटी दिखी कि भाई रश्या की नाखम रगण सकते हैं तो उन में उनको कोशिश यह थी कि रश्या को किस तरह से नाख जमीन पे लगाई जाए लेकिन पुटीन ने अब जो धंकी दिया कि हम तो न्यूक्लियर ऑप्शन भी अप्लाई कर सकते हैं तो अब नेटो में स्पेशली खलबली है क्योंकि उससे नुकसान बाकी का हो ना हो नेट कि कोई उकात नहीं है कि वो रश्या से लड़ सके तो इसलिए वो जो है उन्होंने दिया और अब जो है वो कहरें कि हम शान्ती चाहते हैं और अगर वो हत्यार का टैप बंद कर देंगे तो जलिंस्की साब के पास कोई आप्शन नहीं है बलकि यह मानने के लिए कि युद दिखा सकूं अगर उन्नीस दिविश्ट अटा जाता है रूस्टों उक्रेइन के युद रुख जाता है तो क्या एक बड़ी उपलव थी बाइटन के खाते में जुड़े हां लेकिन क्या है कि इतना डिस्क्रेडिटेटेट हैं यह दुनिया में सब को मालूम है कि लड़ा लेकिन का ऐसे देश नुकसान हो रहा है और रश्या की जो वीकनेसे से वो एक्स्पोज होगी तीनों चीजे हैं बिल्कुल तीनों चीजे हो लगातार जिस तरीके से पिसले कुछ दिनों में तसमंदर दिनों के अगर हम अंतराश्री स्थर पर हलचल देखें तो जो परशासन लगातार काम कर रहा है वो है रूस और यूकरेन हाला कि नाटों के देशों को बाइडन सरकार की तरफ से यह बोला गया कि दो लाग करोर से जादा जो हतियार हैं अलग अलग देशों को वो यूकरेन को मौया कराने हैं क्या अज्या जी अस्तुत की लड़ाई है फित्ता लड़ाई लड़ाई है। नहीं समर्तन दिया गया सपोर्ट नहीं किया तो यूक्रेन का स्तुदाथ खत्म होजाए गया Mark G Dul NATO वेनAR जैसे बुला। कि यूक्रेन को अगर अमेरिका या तीछ तीछे कर लेगा तो यूक्रेन की अपने में कोई खास ताकत बची ने ढाई साल में उनकियां जो कैशुल्टीज हुई हैं जो लोग भाग के चले गए हैं उसके चलते उनका मैंन पार की बहुत तगडी प्रॉब्लम है इस वक्त तो अगर हत्यार नहीं दिये तो अल्मूस उनका तीस से चालिस परसेंट एरिया जो है तीस परसेंट के लगभग जो है और रश्या ने अलड़ी कबजा कर रखा है और करक्स पे जिसमें उन्होंने जाकर के एक कबजा किया था हजार स्क्वेर किलोमेटर उसमें करीब सिर्फ बहुत थोड़ा हिसा करीब 30-35 परसेंट बचा है बाकी सब जो है रश्या ने लेकिन अभी क्या है कि उसको इस वक्त कोई सपोर्ट अगर अमेरिका नहीं देगा तो उनको रुख जाना पड़ेगा मेरे ख्याल में जैसा कि मोदी जी बार बार कहते है एक तो यह होना चाहिए एक अंडर्टेकिंग होनी चाहिए कि नेटो नहीं जोइन करेंगे हम मतला नेटो अलाई रहेगा नेटो मोस्ट फेवर्ड नेशन दे देगा अमेरिका सब कुछ कर देगा तो एक कुछ तरकीब निकल के आनी चाहिए और तबी होगा जबकि युद विराम होगा युद विराम में ये पारलेज होंगे और ये तब होगा जबकि अमेरिका हत्यार दे तब चुनोते हैं जादा होती? मैं आपको बताता हूं कि उसमें क्या है? कि आप देखिए चाहे वो बॉल्टिक रिपब्लिक से थे इस्टोनिया, लट्विया, लिथवानिया या पॉलेंड था या रुमेनिया था या इनकी किसी की भी सीमा रश्या से नहीं लगती है ये पहला देश है कि जिसकी सीमा रश्या से लगती है तो अगर आज की तारीख में ये जो हट गया यहां से, अगर नेटो में चला गया तो इनकी मिजाईल कहां डिप्लाय होंगी नीप्रो रिवर पे, नीप्रो रिवर का मस्को उनकी जद में आ जाएगा, इसलिए ये और जो फिनलेंड गया है नेटो में, ये दोनों रश्या के लिए बहुत खतरनाक हैं, क्योंकि वहां फिनलेंड में जो आने से, बाल्टिक सी में आने से क्या हुआ है, कि जो लिनिंग्रेट जिसको हम बोलते थे, आज सेंट पीटर्स बग बोलते हैं, वो उनकी मिजाईल की जद में नेटो की में आ गया है, तो ये रश्या कभी न इमेजेट हल सिर्फ ये है, कि अमेरिका हत्यार देना बंद करें, और जो इस तरह से एक अंडर्टेकिंग जैसी हो, और उसके बाद क्या हो कि युदविराम हो, फिर बाची शुरू हो, और उसमें कोई रस्ता निकले, तो ट्रम्प कहाने के बाद ऐसा लग रहा है, सभी सम इंडो पैसिफिक जाता है, तो चाइना पर उसका जोर रहेगा, ठीक है, वो रश्या पर इतना ज्यादा नहीं करेगा, नमबर वन, जहां तो जियोक्नॉमिक्स का सवाल है, अगर लडाई रुकी, तो यूकरिन को किसी को रिबिल्ट करना होगा, वो तो बिजनसमेन है, तो पूरी अमेरिकन कंपनी इसको ठेका मिलेगा, उसको रिबिल्ट करने के लिए, तो दोनों तरफ से, हत्यार नहीं बिकेगे, लेकिन ये बिकेगे, या आपका रिकंस्रुक्शन के लिए आपको फाइदा मिलेगा, आपने इंडो फैस्फिक के जिक्र के अभी दो दिन पहले है, रश्या की तरफ, इंडिया उनकी वो हाई प्राइरिटी नहीं रह गया, इंडिया उनका पिवेट है, इंडो पैसिफिक के लिए, चाइना के अगेंस्ट, तो जब भी देखी कि पहले जब था, जब तक योक्रेन वार शुरू नहीं हुई थी, तो इंडो पैसिफिक मे ये इंडिया की सिंट्रालिटी थी, जहां अभी रश्या का होने लगा, तो वो योरोप हो गया, योरोप हो गया, तो जो बाइडन का, आप देखिया है, इंडिया के अगेंस्ट जो जिसिशन हुए हैं, चाहे वो पन्नु वाला केस हो, चाहे बंगला देश हुआ हो, जो भ बला से, ये है, एक चीज़ और क्या, क्या आपको लोगते अमेरिका नहीं चाहता है कि रश्या और चीन नजदीक है, बिलकुल, रश्या चीन जिस दिन नजदीक आगे, रश्या चीन इंडिया कि अगर एक एकसिस बन गई, तो जपैन को, अच्छा उसमें इसलिए कौड च एक, दो, तीन, चार, अमेरिका उधर पीछे है, इधर तो बिज़े कौड लेटरल बन गया, और उसमें क्या, जिस दिन टैवान गिर गया, अमेरिका को थ्रेट हो जाएगा, क्योंकि क्या है, मार्शाल आइलेंड, गौम जो है, उनकी अपनी बिलकुल जद में आजाएगा तो वो टैवान को गिरने देही नहीं सकते है, अमेरिका, वहाँ पी इंडिया की बहुत सेंट्रालिटी है, तो चाइना को चेक में रखने के लिए, उनको क्या करना पड़ेगा, नौर्च से जपैन, जो की फिलिपीन के उपर जोर लगा सकेगा, और जो नौर्च से चाइन इंडिया बहुत इंपोर्टनेंट है, अगर रश्या से है, तो इंडिया की इंपोर्टनेंस उतनी कम है, आने वाले चार साल बेहद महत्पूर होने वाले हैं, जैसे ही बीज जन्री से ट्रम्प युग शुरू होगा, ट्रम्प के तेवर दुनिया जब महसूस करेगी रिखे जा सकते हैं, खास तोर से जब हम वार जोन की बात करते हैं, जब हम युद्ध की बात करते हैं, वो चाहे मिडिरिस्ट का एरिया पर भावित रहा हो, चाहे रूस और यूक्रियन, शायद इसी लिए बाइडन पुर्शासन के कोशिश कर रहा है कि कहीं रश्या जो है वो यूरोप को भी अपने दारे में ना ले ले, यूरोप के कई देश उससे प्रभावित ना हो जाए, क्या य भी इक बड़ी वज़ा है अजय जी, बिल्कुल, देखें, जहां तक यूरोप का सवाल है, आप देखें, यूरोप का जो एकॉनमी जैसे कि भारत, जो जिसको इंडियन, मैं साथ एश्या बार्ड यूज नहीं करता हूँ, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की जो हमारी एकॉनमी है, वो इंटिग्रेटेड है, हमारे रिसोर्से इंटिग्रेटेड, जो यूरोप के रिसोर्से वो इंटिग्रेटेड, वेस्टेन रशा, जो रशा का जो व में जाता है तो वह बहुत इंटीग्रेटेड एकानिमी है अमेरिका उसमें जो करेगा अगर मानली जो गैस वो दे रहा है उसकी गैस तो महिंगी बड़े कैट्रेंटिंटिंपी अक्रॉस आएगी यहां तो यह उपर से बस सीधे आ जाएगी तो यह जो है यॉरप का भी नु जिसमें की बट लेकिं उनको भी मालू है कि पुटीन जो है वो विस्तारवादी हैं वो दादागीरी फिर भी दिखाएंगे अगर उनके पास अगर वो सच्छन रह गए तो एक कोई ऐसा सिस्टम बने जिसमें की यॉरप को भी उतना फाइदा मिले रश्या को नुक्सान न हो यॉक्रेन के इंट्रेस्ट जो इंटेक्ट रहें और डॉन बास में जो हुआ है वो उनको वापस मिल जाए क्योंकि डॉन डॉन बास का एक जो एकनाविक रीजन्स है देखे जो असली उनकी जो फूड ड्रेन की बेल्ट जो बेस है वो डॉन बास हे रिया है उसके प्रिमिया से उनका सारा कुछ वहां पर ब्लैक्सी के थू सामान जाता है तो डॉन बास उनकी इक्वेशन में बहुत इंपॉर्टन है इसलिए यूक्रेन रश्या का मतला सदियों से ये एक साथ सामान था तो वह मेरे खहल में इसमें एक नए बार्ड और बनने की जरूरत ह और देखिए अगर उसमें कोई शांती से बात करें भारत किस्तिती क्या देख पा रहा है क्योंकि अगर युद्ध विराम होता है या फिर इंडो पैस्विक्स शेत्र में भारत और मजबूत होता है क्योंकि जिस तरीके से ट्रंप अगर चाइना पे टैरिफ लगाते हैं त बहुत सारी कंपनियां चाइना छोड़ करके विएटनाम, इंडिया, साउथ कोरिया, इंडिया आ गई हैं और और ज्यादा है जिसको कहा जा कि अल्मूस 15-16 बिलियन हो गया है फॉक्सकॉन और जो अपना विंस्ट्रॉम वगरे जो कंपनिया है जो एपल बनाते हैं तो वो इंडिया में आ गई हैं इसे बहुत सारी कंपनियां वहाँ छोड़ छोड़ के आना चाहती हैं इंडिया में तो ये इंडिया को एक तो एकनामिक फाइदा होगा, नमबर एक, नमबर दो, इंडिया की एक्वेशन इसलिए कि अगर एशिया पैसिफिक है, आप देखें कि ए इसलिए ग्रेक निकोबार आइलेंड में जो उनका बेस बन रहा है उसकी वजह से, तो इसकी वजह से इंडिया की सेंट्रालिटी यहां बहुत सब्स्टेंशल, दूसरा इंडिया की जो एक बहुत अच्छी चीज जो हो रही है, लोगों से उनकी दोस्तियां बढ़ती जा इंडिया की सेंट्रालिटी जीओ पॉलिटिक्स में बढ़ती जाएगी, इसके लिए जरूरी यह है कि इंडिया की मैनिफेक्ट्रिंग के पैसिटी बढ़े, इंडिया की एकॉनमी जितनी मजबूत होगी, उतना फाइदा लेगा, डिमांड के साब से त्यारी हो, यह एक आ क्योंकि यह होती नहीं दिखा दिया, यॉरप को कि भाई जो रेट सी वाला रूट है, यह बहुत खत्रे से भरा है, तो अगर इस से जाओगे तो वहां से उपर जाके अजरबैजान होते हुए आप तर्की जा सकते हो, तो क्योंकि आप तर्की जा सकते हो, तो उसका इसलिए आप देखिएगा कि जो दिन बर दिन ये इंडिया जो इंडिया और इरान की घट नहीं रही है, इंडिया इरान और उसमें अफगानिस्तान इंपर्टेट है, क्योंकि वहां से जो है एक जाहिदान जगह है, चाबहर से जाहिदान रेलवे लाइन बने की और जाहि कर सकता है, बहुत जरूरी है. कई ऐसे देश जो युद्ध ग्रस्त है और उन युद्धों का असर, उस कहार रसतकता है कि संघर्ष का असर दुनिया का हर देश जेल रहा है, जो सप्लाइचेन प्रभावित हो रहे, क्रूड ओयल प्रभावित हो रहा है, महंगाई बढ़ती जा रही है, इन सब के लिए कि युद्ध के मैदान से समाधान नहीं निकल सकता, समाधान सिर्फ समवात, समवात और समवात, तो बिग निवस बेंगले से बाद बसता ही, कल फिर किसी अच्छे विश्य के साथ, आपके सामने पेश होंगे, तब तक के लिए, नमस्कार, अच्छा, ये जो है ना, इसमे आप एक और एंगल जो है, अगर आप सुचो,